हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और तंदुरुस्त होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे बिजनेस के बारे में बताने वाले हैं जो कि बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बेहतर है। आप इसमें अच्छे बेनिफिट ले पाएंगे, आप अच्छे प्रॉफिट कमाएंगे। दोस्तों ये जो बिजनेस है वो पाव बड़ा का बिजनेस है। आपको पता होगा कि मुंबई का मशहूर चीज़ वो पाव बड़ा ही है। अगर आप मुंबई में जाएंगे तो आपको हर तरफ पाव बड़ा देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे हर व्यक्ति पाव बड़ा ज़रूर खाता है। अगर वहाँ पे कोई भी जाता है तो वो पाव बड़ा ज़रूर खाता है, क्योंकि मुंबई का जो <clears throat> फास्ट फूड में जो आता है वो बहुत ही मशहूर है। क्या? पाव बड़ा। ये पाव बड़ा जो है ये मुंबई का मशहूर चीज़ है। आपको कुछ मिले ना मिले लेकिन पाव बड़ा ज़रूर मिलेगा। ये मुंबई का <clears throat> ये मुंबई का मशहूर चीज़ है। अगर आप इस बिजनेस को करना चाहते हैं, पाव बड़ा का बिजनेस करना चाहते हैं, तो आप अपने एरिया में ये बिजनेस कीजिए। आपको बहुत ही प्रॉफिट भी होगी और ये बेहतर चलेगा भी, क्योंकि अगर किसी को पाव बड़ा खाना हो तो वो मुंबई तो नहीं जाएगा पाव बड़ा खाने के लिए। इसलिए आप अपने एरिया में इस बिजनेस को करते हैं तो आपका ये पाव बड़ा का बिजनेस है वो बहुत ही अच्छा चलेगा। इसमें आपको बेनिफिट भी होगी, क्योंकि एक बात आपको बता दें कि <clears throat> ये जो पाव बड़ा का बिजनेस है इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको बता दें कि जो पाव होता है वो पाव आपको बेकरी में मिल जाएगी, ये मिलते रहता है। अगर आपको पाव चाहिए आप ऑर्डर पे भी बनवा सकते हैं और आप इसको बनवा कर और आप लाते हैं और लाकर अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे। आपको पाव के अलावा आपको <clears throat> बड़ा बनाना जानना चाहिए, आप सीखना होगा अच्छे से। अगर आपका बड़ा बन जाएगा, बड़ा आपका अच्छे से बन जाएगा तो पाव में कुछ करना नहीं है। वो पाव में आपको क्या करना है, पाव में उसको रख कर और सर्व कर देना है। <clears throat> बड़ा बनाने के लिए क्या बनता है आपको बता दें कि ये जो बड़ा होता है आप कई तरह के बना सकते हैं। आप अपना दिमाग आप अपना दिमाग लगाकर आप बड़ा बना सकते हैं। कई तरह के आप बड़ा बना सकते हैं, जैसे आलू बड़ा, आलू जो होता है आलू जो होता है उसका चोखा वगैरह बनाया जाता है मसालेदार, और उसको क्या करते हैं बेसन में लपेट कर उसे फ्राई करते हैं और फ्राई करने के बाद आपका जो ये बड़ा है वो रेडी हो गया। और भी आप कई तरह के इस बड़ा को बना सकते हैं। आप जो भी बड़ा बनाएं आप बड़े के अंदर अपना क्वालिटी ज़रूर दें। अगर उसमें क्वालिटी होगी तो आपका पाव जो है बहुत ही बेहतरीन होगा। पाव बड़ा जो है, अगर आप बड़ा बनाते हैं और पाव को क्या करेंगे, आप पाव को फ्राई भी कर सकते हैं, कई तरह के आप बना सकते हैं। एक बात आपको और बता दें <clears throat> कि जो पाव है, पाव वड़ा बना रहे हैं, आप अपने पाव वड़ा का कुछ अलग भी नाम दे सकते हैं, वो आपका वो आपका मर्जी है, वो आपका मर्जी है। अगर आप अपने पाव वड़ा को अलग के नाम देंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि अगर आगे चलकर आप अपने पाव बड़ा को कोई नाम देना चाहते हैं, अगर फ्रेंचाइजी में बदलना चाहते हैं, तो ये आपके लिए एक बेहतर पॉइंट है कि आप अपने पाव बड़ा का कुछ नाम रख दें, ताकि आपको फ्रेंचाइजी क्रिएट करने में आपको कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों आपको बता दें कि ये जो बिजनेस है आपको किस लिए बता रहे हैं, आपको बेनिफिट करने, बेनिफिट दिलाने के लिए। आप अपने जीवन में कुछ करें, मेहनत करें, आगे बढ़ें, बिजनेस में आपको लाने के लिए ये चीज़ें आपको बता रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि हम वीडियो में जो भी बता रहे हैं करेक्ट बताएंगे। और ये जो फ्रेंचाइजी की बात है, अगर आप लोगों को इसके बारे में जानकारी चाहिए तो हम ज़रूर बताएंगे, आप कमेंट करके हमें बताएंगे, हम इस पे वीडियो बनाएंगे कि फ्रेंचाइजी कैसे क्रिएट होता है। दोस्तों आपको एक बार और बता दें, दोस्तों बहुत लोगों ने हमारी वीडियो देखा है और देख रहे हैं और देखते हैं, लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। मुझे उससे कोई लेना देना नहीं कि कौन लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और नहीं करते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों का प्यार होगा, आप लोगों का प्यार होगा और मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो आप, आप ज़रूर से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ही लेंगे और वीडियो को लाइक भी कर देंगे। तो ये चीज़ें तो हमको कहना नहीं पड़ेगा, लेकिन दोस्तों आप लोगों के एक गुजारिश है कि इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कर देंगे, शेयर ज़रूर कर देंगे ताकि और भी लोग इस वीडियो को देख लें। अगर आपके दोस्त के पास अगर ये वीडियो जाएगा तो आपके दोस्त आपके बारे में पॉजिटिव सोचेंगे कि हाँ, हमारा जो दोस्त है वो हमारे लिए एक अच्छा वीडियो भेजा है। तो दोस्तों हम कहाँ थे इस बिजनेस के बारे में। ये पाव बड़ा का जो बिजनेस है, अगर आप पाव बड़ा बना रहे हैं, आपके पाव बड़ा में क्वालिटी होनी चाहिए ताकि आपकी पाव जो बड़ा है, पाव बड़ा है, उसकी डिमांड बढ़ जाए। अगर आपकी पाव बड़ा चलने लगेगा, डिमांड जैसे जैसे बढ़ेगा, आपकी प्रॉफिट बढ़ते जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि सेल जो इंक्रीज होता है तो आपका प्रॉफिट भी इंक्रीज होते जाएगा। बस आपको इतना ध्यान रखना चाहिए, इतना ध्यान रखना है कि आप जो भी, आप जो भी प्रोडक्ट बना रहे हैं, जो भी पाव बड़ा बना रहे हैं, उसमें आपका लागत कितना हो रहा है और लागत होने के बाद अपना प्रॉफिट ऐड कर लें और तब, और तब आप उसके उसे सेल करें और पता करें कि आप कितना सेल कर रहे हैं, कितना सेल कर रहे हैं, आपको प्रॉफिट कितना हो रहा है। एक बात इतना ध्यान में रखना होगा, नहीं तो आप पाव वड़ा बेचते रह जाएंगे और आपका भला ही ना होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो चलिए वीडियो अगली वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।